दोस्तो एक ऐसी लड़की जो एक रात की 55 करोड रुपे देने को भी तयार हो गई थी और बलकि उसने 65 करोड रुपे दे भी दिया थी तो ऐसे में आज हम आपको उसी के बारे में बताएंगे दोस्तो दुबई के राजा की ऐसी शहजादी जो किसी भी नियम और कानून को नहीं मानती फिर चाहे वो उसके पिता द्वारा बनाएगे कानून हो या फिर किसी इसलाम की नियम ही क्यों न हो शेख की इस राजकुमारी को अपनी मनमर्जी करनी की पूरी आजाती है जी हाँ दोस्तो और हम बात कर रहे हैं दुबई के राजा शेख मुहम्मद की लाटली बेटी शेखा महरा के बारे में जो कि अरब की सबसे खूबसूरत राजकुमारी के साथ साथ सबसे अमीर भी है लेकिन उनकी जिंदगी वहाँ की शहजादियों से बहुती अलग है शामिल होना हो लेकिन आखिर शेखा महरा को ही सबी महिलां से जादा इतनी आजादी क्यों दी गई है और ये किसकी बेटी है उनकी मा कौन है और इनके पती कौन और क्या करते हैं और उनकी आजादी के चलते इन्होंने आखिर कैसे एक ही रात में 65 करोड रुपे लोटा दि है क्योंकि उनके रंगीन मिजास पिता ने छे शादियां की थी लेकिन अब तक वो इनमें से अपनी कई बीवियों को तलाग भी दे चुके हैं लेकिन इनमें से एक प्रिंसिस हाया के साथ ये काफी चर्जा में रहे थे शेख मौम्मद ने अपनी सभी बीवियों को मिला कर कुल 28 बच्चे किया हैं और ये सभी बच्चे एक लग्शरी और राजकुमार जैसे जिन्दगियां जी रहे हैं लेकिन इनमें से उनके बेटे हमदान उनके फेवरेट बेटे हैं और उसे ही उनका उत्राधिकारी भी माना जा रहा है दोस्तो शेख मौम्मद सक्त राजा हो भी नहीं टाल सकते मिसाल के तौर पर उनके सबसे लाड़ले बेटे हमदान ना चाहते होई भी पिता के कहने पर चुपचाप शादी कर ली थी इतना ही नहीं बलकि उनके सभी बच्चों को इनका हर हुकुम मानना पड़ता है और उनकी सभी बेटियां हिजाब पहनती है ल इनों ने 29 साल के उमर में शेक माना बिन मुहमद से शादी की थी इकवल ऐसी शहजादी है जो कि आरब देशों के ओरतों में से सबसे आजादी और लक्शरी लाइफ जी रही है वैसे तो शेखा महरा बहुती अलग स्वभाव किया है और इने ज्यादा तर चमकीले और खाने का कोई भी मौका नहीं छोड़ती आपने अक्सर इन्हें पार्टियों और इवेंट्स में देखा होगा जहां पर ये बड़ी खुबसूरती के साथ तयार होकर आती है इतना ही नहीं बलकि बादशा की ये शहजादी मीडिया की साथ भी बहुती कॉन्फिडेंट होकर पाते करती है लेकिन वहीं दुबई के बादशा की बागी बेटियां ऐसा नहीं कर सकती है क्योंकि उन्हें ऐसा करने की इजाज़त नहीं है वो किसी के भी सामने नहीं आती और हिजाब पहन कर रखती है लेकिन वहीं शेखा महरा पर ऐसी कोई पाबंदी नहीं है इसी वज अज़ादी से ये अंदाजा लगाए जा सकता है कि शेखा महरा बादशा की बहुत लाटली बेटी है। इसलिए उन्होंने इसे कुछ भी करनी के आज़ादी दे रखी है। इसलिए शेखा महरा अपनी जिंदिगी पूरी तरह से खुल कर इंजॉय करती है। उन्हें महेंगी चीजें खरीदना, ट्रैवल करना और बड़े-बड़े इवेंट में शामिल होने का भी बहुत ज्यादा शौक है। इसलिए आज कल ये सब उनकी रोजमर्रा के जिंदिगी का हिसा बन गया है। और इस सब का कारण शेखा महरा की मा को माना जाता है। क्योंकि कहा जाता है कि उनकी माँ 22 से ना होकर बलकि ग्रीज से थी। इसलिए शेखा महरा के अंदर वैस्टन कल्चर के साथ साथ अरब की छलक भी नजर आती है। शेखा महरा के पिता शेख महरा आज से 30 साल पहले एक रीज की लड़की ग्रीकोराकोस से शादी की थी। इन्होंने दो बच्चों को जनम दिया जिसमें एक बेटा अब्दुल्ला और बेटी शेखा महरा थी। और कुछ साल साथ रहने के बाद फिर इन दोनों में तलाक हो गया। लेकिन तभी शेखा महरा अपनी मा के साथ ही ज्यादा रहती थी। और अब पिता के साथ रहने के बावजूद भी वो अपनी मा के साथ मिलती रहती है। इसी के चलते शेखा मेहरा आधी अरब और आधी इरानी है और वो अपनी मा की तरह ही वेश्टर्न कल्चर में रहना पसंद करती है इसीवज़ा के कारण इनके पिता ने इनफर कोई भी पावण्दी नहीं लगाई है इनके पिता ने इन्हें हर चीज़ करने के आजादी दे रखी है लेकिन इतना सब कुछ होने के बावजूद भी शेखा महरा ने कभी भी अपनी आजादी का गलत फाइदा नहीं उठाया इसी वज़ा से उन्होंने बाहर से बिजनस की एजुकेशन हासिल करने के बाद वापस दुबई आकर अपने पिता के साथ मिलकर दुबई को बहतर से बहतर बनाने का जिम्मा उठाया है अब वो अपने पिता के साथ मिलकर काम कर रही है इसी वज़े से उन्हें उनके पिता ने आजादी दे रखी है खुबसूरत शेखा महरा ने 29 साल के उमर में शादी की थी लेकिन उनकी शादी को बहुती कुप तरीके सी किया गया था वहाँ पर सिर्फ गिनेच उने लोगों को ही बुलाया गया था राजकुमारी शेखा महरा के शोहर का नाम शेख मना है जो कि दुबई के सबसे बड़े बिजनसमेन में से एक है दोस्तो आपको बता दे कि शादी से पहले जब शेखा महरा का जनम दिन मनाए जा रहा था तो इन्होंने एक ही राद में अपने जनम दिन पर 65 करोड रुपे खर्च कर दिये थे और जिसे दुबई की सबसे महेंगी बर्थडे पार्टी भी माना चाता है तो दोस्तो आपको शेखा महरा के बारे में जानकर कैसा लगा? इसके बारे में कॉमेंट करके हमें जरूर बताईएगा वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करे, शेर करे और साथ ही लगे बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलियेगा